Hello dear students, welcome in Microtech channel. तो आज के वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं about the register organization in 8086 microprocessor. तो 8086 microprocessor में बहुत सारे रजिस्टर्स लगे होते हैं, जिसमें से मैक्सिमम 16 बिट रजिस्टर्स होते हैं। तो यहाँ पर 14 16 बिट रजिस्टर्स लगे होते हैं register Organization में। कितने? 14 16 बिट रजिस्टर्स जो है register Organization में लगे होते हैं। लेकिन each register of 16 bit register, हर एक रजिस्टर 16 16 बिट के रजिस्टर्स होते हैं। वो रजिस्टर्स कौन कौन से होते हैं, और जो रजिस्टर 16 16 बिट के 14 रजिस्टर्स होते हैं उनको 4 बिट में 4 ग्रुप में बांटा गया है। तो यहाँ पर 4 GPRs होते हैं। GPRs general purpose registers, 4 registers लगे होते हैं। इसके बाद जो है 5 पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर होते हैं। पॉइंटर रजिस्टर्स कितने होते हैं? पॉइंटर रजिस्टर्स 3 होते हैं और इंडेक्स रजिस्टर 2 होते हैं। पॉइंटर रजिस्टर 3 होते हैं और इंडेक्स रजिस्टर 2 होते हैं, इसलिए दोनों को मिला करके 5 जो है पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर्स होते हैं। मतलब यहाँ पर मैं ये कह सकता हूँ 3P plus 2I, pointer register 3 होते हैं, 2I होते हैं, तब 5 रजिस्टर्स बनते हैं आपके पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर्स 5। इसके बाद 4 सेगमेंट रजिस्टर्स होते हैं। 4 सेगमेंट रजिस्टर्स में वो कौन कौन से होते हैं अभी हम बताएंगे। 4 सेगमेंट रजिस्टर्स होते हैं, एक्स्ट्रा सेगमेंट होता है, कोड सेगमेंट होता है, इंस्ट्रक्शन सेगमेंट होता है, ठीक है ना, और जो है डेटा सेगमेंट रजिस्टर होते हैं। इसके बाद जो है एक फ्लैग रजिस्टर होता है। कितने बिट का होता है? 16 16 बिट के। 16 बिट का एक फ्लैग रजिस्टर होता है। इस जितने भी रजिस्टर्स हैं 4 5 1 5 14 रजिस्टर्स जो बताए थे, 14 रजिस्टर्स का क्लासिफिकेशन यहाँ पर है, वो 4 भागों में बांटे गए हैं। पहला है GPRs, general purpose registers. ये अलग से क्वेश्चन आ सकता है, एक बड़ा क्वेश्चन यही आता है register Organization, जिसमें GPRs का क्वेश्चन इंडिविजुअल आ सकता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं एक फ्लैग रजिस्टर का भी 10 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, और सेगमेंट रजिस्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये दो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो GPRs जो होते हैं जनरल पर्पज रजिस्टर माइक्रोप्रोसेसर में 4 होते हैं। कौन कौन से? 16 16 बिट के रजिस्टर होते हैं चारों। कौन कौन से? AX, BX, CX और DX। यहाँ पर लिखें AX, BX, CX and DX। Clear है? ये कितने कितने बिट के रजिस्टर्स होते हैं? 16 16 बिट के रजिस्टर्स हैं दोनों। लेकिन इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं एक्यूमुलेटर।
एक्यूमुलेटर, और इसको बेस रजिस्टर बोलते हैं, base register, code register, instruction का कोड इसमें आता है, डेटा रजिस्टर, डेटा रजिस्टर। तो इसके AX BX CX DX, A का मतलब है एक्यूमुलेटर, बी का मतलब बेस, सी का मतलब कोड, इंस्ट्रक्शन का कोड, इंस्ट्रक्शन का ऑपरेशन कोड कह सकते हैं, इंस्ट्रक्शन कोड, और डी का मतलब डेटा, जनरल डेटा जो होता है वो यहाँ पर आता है। इसके बाद ये कितने बिट के रजिस्टर्स होते हैं, 0 2 5 15, 16 बिट के रजिस्टर्स होते हैं। अगर इनको दो भागों में बांट दिया जाए यहाँ पर तो A0 to A7 हो जाएगा और A8 to A15 हो जाएगा। तो 16 16 बिट के रजिस्टर्स हैं, लेकिन AX 8086 microprocessor 16 bit का माइक्रो प्रोसेसर है, 16 बिट का माइक्रो प्रोसेसर है, लेकिन ये माइक्रो प्रोसेसर 8 बिट का भी ऑपरेशन कर सकता है और 16 बिट का भी ऑपरेशन कर सकता है। यदि 8 बिट का ऑपरेशन करता है तो इस हिस्से में रखता है 0 से 7 पर, इसीलिए इसके 8 बिट के डेटा रखना है तो ये कभी ये काम में आएंगे। अगर 16 बिट का डेटा रखना है तो पूरा काम में आएगा। इसलिए AX को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा बांटा गया है AX को? AH और AL, AH and AL। AH का मतलब है higher byte of accumulator and lower byte of accumulator. 8 bit का ए है, 8 बिट का ए है। ये सभी रजिस्टर्स कितने कितने बिट के हैं? 16 16 बिट के। मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ 8 बिट का रजिस्टर, ये सभी 8 8 बिट के रजिस्टर हैं, लेकिन दो दो भागों में बांटे गए हैं। कौन कौन से? AH AL, और दूसरा बनेगा BH BL, CH CL और DH और DL, DH और DL। सभी रजिस्टर्स जो है कितने बिट के होते हैं? जो है जनरल पर्पज रजिस्टर में 4 होते हैं। अब इसमें एक्यूमुलेटर का क्या रोल है, इन चारों को अलग अलग समझाना है। एक्यूमुलेटर क्या होता है? एक्यूमुलेटर जो है AX को बोलते हैं एक्यूमुलेटर, 16 बिट का रजिस्टर्स होता है। लेकिन एक्यूमुलेटर में यदि हम लिखें तो एक्यूमुलेटर कैसा होता है? एक्यूमुलेटर को दो भागों में बांट दिया जाए, जो वहाँ पर बटा है कैसे? एक्यूमुलेटर यहाँ पर हो गया है AX, तो AX को AL हो गया है, AL हो गया है और AH हो गया है। AL और H 8 8 bit के रजिस्टर्स में बांट दिया गया है। लेकिन एक्यूमुलेटर किस काम में आता है? जैसे एक्यूमुलेटर जो माइक्रोप्रोसेसर जो ALU में जो भी ऑपरेशन करेगा, अर्थमेटिकल लॉजिकल ऑपरेशन, जो भी रिजल्ट आएगा वो एक्यूमुलेटर में जाएगा। अब रिजल्ट आपका 2 टाइप्स का हो सकता है, कौन कौन सा? एक यदि 8 बिट का ऑपरेशन कर रहा है 8086 माइक्रोप्रोसेसर, मीन्स ये तो ये है तो 16 बिट का माइक्रोप्रोसेसर 8086, लेकिन 8 बिट का भी ऑपरेशन करता है। यदि 8 बिट का अरिथमेटिकल ऑपरेशन लॉजिकल ऑपरेशन करता है तो उसका जो रिजल्ट आएगा वो 8 बिट का होगा, तो कहाँ जाएगा? AL में जाएगा, AL में। क्लियर है? यहाँ पर लिखा हुआ है 8 बिट रिजल्ट इन AL। यदि 16 बिट का रिजल्ट आता है तो 16 बिट का रिजल्ट कहाँ जाएगा? AX में जाएगा, AX में।
क्लियर है, क्योंकि पूरा लेना है, अगर पूरा रजिस्टर लेना तो AX कहलाएगा फिर वो। क्लियर है। एक्युमुलेटर के डेटा को स्टोर करने के काम है तो 8 बिट और 16 बिट। साथ में ये एक काम और करता है एक्युमुलेटर, क्या, इनपुट आउटपुट के पोर्ट के एड्रेस को भी यही प्रोवाइड कराता है। इसका जो है इनपुट एक्युमुलेटर का ऑपरेशन, इनपुट से कोई भी डेटा आएगा वो एक्युमुलेटर में जाएगा, आउटपुट पर कोई भी डेटा जाना वो एक्युमुलेटर में। तो इनपुट आउटपुट रिलेटेड ऑपरेशंस में भी एक्युमुलेटर ही यूज होता है। यदि आउटपुट पर भेजना है डेटा को आउटपुट पोर्ट पर तो एक्युमुलेटर से डेटा जाएगा, यदि इनपुट पोर्ट से डेटा आ रहा है तो वो एक्युमुलेटर से ही पर ही डेटा आएगा। क्लियर है। तो ये एक्युमुलेटर का जितना फंक्शन था ये हमने बता दिया। कितने बिट का रजिस्टर होता है, 16 बिट का रजिस्टर यहाँ लिखे थे, 16 बिट रजिस्टर होता है, ये तो हम बता चुके हैं पहले। इसके बाद दूसरी ये हो गया आपका एक्युमुलेटर। इसके बाद आती है बेस रजिस्टर, किसे बोलते हैं, तो यहाँ पर हमने लिखा है बेस रजिस्टर BX। BX क्या होगा, वही होगा, BH और BL दो भागों में बांटा गया 16 बिट का रजिस्टर से। अब बेस रजिस्टर क्या यूज होते हैं, it is use as a data pointer register. Data pointer register किस बात के लिए, डेटा पॉइंटर, डेटा को पॉइंट आउट करता है कि डेटा कहाँ पर है। क्लियर है। उसका एड्रेस कहाँ पर प्रोवाइड कर, एड्रेस प्रोवाइड कराने में बेस रजिस्टर काम में आता है। उस जहाँ पर डेटा रखा है उसके एड्रेस को 20 बिट का एड्रेस जनरेट कराना है तो 16 बिट का AX register है तो उसका उस एड्रेस का बेस ए बनाएगा, बेस। तो ये है क्या है, it is use as a data pointer register किस में, based index and register indirect address में। इनडायरेक्ट में भी एड्रेस निकालना है तो इसको उसके साथ जोड़ा जाएगा, किसके साथ, DS के साथ, DS के साथ जोड़ा जाएगा BX का डेटा, और DS में 10H का मल्टीप्लाई होगा, फिर इसको जोड़ दिया जाएगा। जब इनको शिफ्ट करके जोड़ेंगे तो 20 बिट का रिजल्ट निकल के, 20 बिट का जो रिजल्ट आएगा वो क्या होगा, एड्रेस होगा किसका, मेमोरी का। वहाँ के डेटा को उठाने के काम में ये बेस बनाता है उस एड्रेस का, इसलिए इसको बोलते हैं बेस। अभी कैसा हो सकता है, बेस्ड हो सकता है, बेस्ड इंडेक्स्ड हो सकता है। बेस्ड इंडेक्स्ड का मतलब है बेस के साथ दूसरी चीज SI भी जुड़ सकता है, सोर्स इंडेक्स SI, BX जुड़ जाएगा, BX में SI जुड़ जाएगा। अभी हम बताएंगे इसके बाद आगे एक एग्जाम्पल लेंगे तब बताएंगे इसका और डिटेल, ठीक है ना। इसके बाद है it is use to store AX contents. AX contents, AX के कंटेंट्स को यदि स्टोर करना है, it is use to store AX contents. देखिए यहाँ पर AX content, जो AX में जो 16 बिट का डेटा है in memory location with whose address is given by BX। यदि आपको कंप्यूटर में कोई रिजल्ट रख, कोई जो है आपका 16 बिट का डेटा है, रिजल्ट है मान लीजिए, और उसको कहीं पर स्टोर करना है, तो आपके कंप्यूटर को जो भी डेटा जाएगा वो कहाँ जाएगा, कौन सी मेमोरी में जाएगा, उस मेमोरी का एड्रेस जनरेट कराने के लिए बेस जो प्रोवाइड कराएगा उस एड्रेस का 16 बिट का, 16 बिट का। जैसे एक फॉर्मूला होता है, इसको थोड़ी सा समझ लो कि 20 बिट 20 बिट PA generate करना है तो क्या होता है, सेगमेंट रजिस्टर जो भी लिया हो गया, मान लीजिए हम ले लेते हैं सेगमेंट रजिस्टर में DS ले लेते हैं, data segment into 10H plus data segment into 10H D है DS, data segment into 10H plus उसको हम कह सकते हैं बेस। बेस में क्या हो सकता है, BX आ सकता है बेस में। यदि ये 16 बिट का ये हुआ और 16 बिट का DS था और उसमें 10 का गुणा करते एक जीरो बढ़ जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर DS में था 2000, तो एक और BS में मान लीजिए ये 1000 था, तो इनको ऐड करना है, तो इनको ऐड करना है तो इसमें 10 का मल्टीप्लाई कर दिया गया है, 10H का मल्टीप्लाई किया है, तो इसमें एक जीरो बढ़ जाती है यहाँ पर। जब एक जीरो यहाँ पर बढ़ जाती है तो क्या होता है, यहाँ पर ये हार्ड वायर्ड जीरो का काम करता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, हार्ड वायर्ड जीरो बोलते हैं। तो यदि इसको जोड़ेंगे आप तो 0 0 0 1 2 ये आ गया, तो कितना बिट का एड्रेस आ गया, 20 बिट का एड्रेस जनरेट हो गया, 20 बिट PA। PA का मतलब फिजिकल एड्रेस। इसको हम क्या बोलते हैं, बेस एड्रेस को इफेक्टिव एड्रेस भी बोलते हैं। तो ये डिटेल यहाँ बताना नहीं चाहिए क्योंकि बहुत आगे की बात है, लेकिन इसका फंडा क्लियर नहीं हो रहा था इसलिए हमने बता दिया है। क्लियर है। इसके बाद आता कोड रजिस्टर। कोड रजिस्टर यहाँ पर लिखा था code register CX, code register इसको बोलते हैं इंस्ट्रक्शन के कोड को स्टोर करने के काम में आता है। इंस्ट्रक्शन के कोड को, इंस्ट्रक्शन को जो ऑपरेशन कोड होता है, ये समझ लीजिए ऑप कोड को, इंस्ट्रक्शन के कोड को, तो ये CX होता है। CX कितने, CX दो भागों में बूटा, CH और CL 8 8 bit के 16 बिट का रजिस्टर है। क्लियर है। तो CX 16 bit का रजिस्टर, फिगर यही वाला काम कर रहा है यहाँ पर, इसलिए यहाँ बनाने की जरूरत नहीं है। It is use for instruction code और काउंट रजिस्टर। इंस्ट्रक्शन के ऑपरेशन कोड को रखने के काम में आता है। और यदि काउंटर बनाना है आपको तो काउंटर भी इसी से बनाते हैं, काउंटर भी इसी से हम बना सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर लिखा है क्या, इंस्ट्रक्शन कोड और काउंट रजिस्टर। यदि काउंटर बनाना है, जैसे लूपिंग चलानी है आपको, यदि काउंटर बनाना है तो इसी में डेटा डाल दीजिए, उतनी बार लूप घूमता रहेगा, काउंटर के काम में काउंटर का काम करेगा। It is used as a default count register. Default count register कभी भी काउंटर बनाना है तो इसको तुरंत जो है आपका CX में डाल दीजिए, काउंटर बन जाएगा CX में। क्लियर है। लूपिंग चलाने के लिए काउंटर की जरूरत होती है। क्लियर है। तो और प्रोग्राम में काउंटर बहुत बार बनाना पड़ता, अच्छे प्रोग्राम जितने होते हैं सब में काउंटर लगाना पड़ता है। तो उसमें कौन सा रजिस्टर यूज होगा, CX register use होगा उसमें। इसके बाद आता है it is used in looping. हाँ, यहाँ लिखा तो लूपिंग, शिफ्टिंग, रोटेन। लूपिंग क्या होती है, जब एक प्रोग्राम वहीं पर घूमता रहे, आए नीचे और लूप फिर चला जाए, फिर आए फिर लूप चला जाए, घूमता रहे वहीं पर, तो उसको बोलते हैं लूपिंग। जब कोई प्रोग्राम में कोई इंस्ट्रक्शन रिपीटेटिव बार बार यूज होने लगे, वहीं पर प्रोग्राम लौट के वापस चला जाए, फिर इंस्ट्रक्शन रन करते हुए फिर नीचे आए, फिर डिसीजन मेकिंग इंस्ट्रक्शन लगी होगी, जंप वाली इंस्ट्रक्शन, कंडीशन JNZ, मान लो जंप ऑन हो, जीरो ना आया हो तो जंप कर जाए तो फिर लौट के चला गया, जीरो नहीं आया फिर लौट के चला गया, तो उसको बोलते हैं लूपिंग। शिफ्टिंग क्या होती है? शिफ्टिंग का मतलब है कि यदि यहाँ पर एक लाइन लिखी हुई है इसको लेफ्ट में शिफ्ट कर सकते हैं आप, राइट में शिफ्ट कर सकते हैं, इसको बोलते हैं शिफ्टिंग। रोटेटिंग क्या होती है? रोटेटिंग क्या होती है? रोटेटिंग का मतलब है यहाँ से जैसे न्यूज में सिग्नल चलता है यहाँ से चला जाएगा सिग्नल, यहाँ से जो लिखा हुआ है यहाँ से चला जाएगा, घूम के कुछ देर बाद घूमने के बाद फिर यहीं पर आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं रोटेट या रोटेटिंग। रोटेट करने लगे, वहीं से आए और वहीं से फिर जैसे न्यूज आती है, न्यूज ऐसे यहाँ निकल जाती है कुछ मिनट या कुछ सेकंड, कुछ मिनट के बाद फिर वही न्यूज फिर से यहाँ से चलती रहती है, नीचे स्लाइड में लगा देते हैं जो, वो क्या खुद उसको क्या बोलते हैं? रोटेटिंग बोलते हैं। शिफ्टिंग किसे बोलते हैं समझ में आ गया होगा। लेफ्ट में या राइट में पूरी लाइन को शिफ्ट कर देते हैं, जैसे कंप्यूटर पर करते हैं, या ऊपर शिफ्ट कर देते हैं या नीचे, अप डाउन लेफ्ट राइट सब होता है इसमें शिफ्टिंग में। किसमें? इंस्ट्रक्शन में। तो इसमें और काउंटर बनाना है in the string manipulation, string operation जो भी होते हैं उसमें काउंटर बनाने के काम में भी कोड सेगमेंट रजिस्टर आता है। इंस्ट्रक्शन के कोड में तो काम आते ही है, साथ में काउंटर में ये यूज होता है। इसके बाद आता है आपका डेटा रजिस्टर। डेटा रजिस्टर ये जनरल, जो जनरल डेटा होता है, जनरल डेटा होता है उसको स्टोर करने के काम में ही आता है। साथ में यदि आप ये 16 बिट का माइक्रो प्रोसेसर है, यदि 16 बिट का वो ऑपरेशन कर रहा है तो हो सकता है जो रिजल्ट आ रहा है वो 16 बिट से ज़्यादा है, मतलब 16 बिट से ज़्यादा हो गया, ठीक है ना, तो 32 बिट का रिजल्ट आएगा। और ये रिजल्ट अधिकतर 16 बिट से ज़्यादा कब आता है? अधिकतर मल्टीप्लाई और डिवाइड इंस्ट्रक्शन लगाते हैं। MUL लिखा है, मल्टीप्लिकेशन की डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की इंस्ट्रक्शन माइक्रो प्रोसेसर 8086 में डायरेक्ट हैं, जबकि 8085 में मल्टीप्लाई और डिवाइड करने वाली कोई इंस्ट्रक्शन नहीं थी, इसलिए 8085 में मल्टीप्लाई करना होता था। यदि हमें 2 4 into 4 into 5 करना है तो हम 5 को 4 टाइम्स ऐड करते थे, 5 5 5 5 को 4 टाइम्स ऐड कर लीजिए, रिजल्ट ले आते थे। तो उसमें लूपिंग की जरूरत पड़ती थी, जो हमने यहाँ लगाया था, लूप चला के हम रिजल्ट निकाल पाते थे मल्टीप्लाई करने वाला। रिपीटिटिव क्या होता है मल्टीप्लाई करने वाले प्रोग्राम में 8085 में रिपीटिटिव एडिशन होता है। और यदि डिवाइड करने वाली भी इंस्ट्रक्शन नहीं थी 8085 में, डिवाइड करना होता तो क्या करते थे हम, रिपीटिटिव सब्ट्रैक्शन का काम करते थे, समझ रहे ना। मान लीजिए 20/4 करना है, 20/4 करना है तो क्या करेंगे हम, तो 20 में से 4 एक बार सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, जो भी आए 16 बचेगा, 16 में से 4 फिर सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, फिर 12 में से 4 सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, 8 में से 4 सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, 4 में से 4 सब्ट्रैक्ट 0 आ गया। वहाँ पर एक कंडीशन में जो है ब्रांचिंग इंस्ट्रक्शन लगी होगी, जो कंडीशन को कंडीशनली जंप इंस्ट्रक्शन लगा दीजिए तो वो अपने आप चेक करती रहेगी 0 हुए यानी जो भी है, तो वहाँ पर जो है लूपिंग चलती है, ठीक है। लेकिन 8086 माइक्रोप्रोसेसर में मल्टीप्लाई MUL ये कई तरह की होती है, लेकिन यहाँ पर MUL लिखी है, MUL का मतलब मल्टीप्लाई करने वाली इंस्ट्रक्शन।
ये कई तरह की हो जाती है मल्टीप्लाई जब इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे तो डिटेल में, और डिवीजन वाली इंस्ट्रक्शन डायरेक्ट 8086 में है। तो जब हम मल्टीप्लाई और डिवाइड वाला प्रोग्राम बनाते हैं तो उसमें निश्चित तौर पर वो 32 बिट का रिजल्ट आता है अधिकतर, मतलब 32 बिट का एग्जैक्ट नहीं, मतलब 16 बिट से ज़्यादा हो गया तो निश्चित तौर पर 32 बिट हो गया। मान लीजिए 16 बिट यहाँ पर रिजल्ट रखना था AX में, यदि एक बिट बढ़ गई तो फिर कहाँ रखेंगे वो, भले ही वो 0 0 0 0 0 0 1 हो, तो हमें रखना पड़ेगा कहीं और। तो अक्यूमुलेटर की हेल्प करता कौन सा, DX register करता, DX register. वही हेडिंग है हमारी DX register की। ये कितने बिट का होता है, होता तो है 16 बिट का, 16 बिट का होता है। और कैसे दो भागों में बटा है, यदि 8 बिट का रखना है तो DL काम करेगा, 16 बिट का रखना तो DX काम करेगा, मतलब DH और DL दोनों काम करेंगे। क्लियर है? तो ये हो गया है। It is use to store 32 bit data, 32 bit data कह सकते हैं, 32 बिट यहाँ पर और अच्छा लिखें तो यहाँ पर रिजल्ट लिख सकते हैं, 32 बिट क्या रिजल्ट कह सकते हूँ मैं, अधिकतर रिजल्ट ही यहाँ स्टोर करना है। 32 बिट का कोई रिजल्ट है उसको स्टोर करना है तो आप कहाँ स्टोर कर देंगे, किसमें, अक्यूमुलेटर में 16 बिट रखेंगे, और उसकी हेल्प अदर जो बचा हुआ वो कहाँ रखेंगे, DX register में रखेंगे। इसीलिए लिखा होगा यहाँ पर result in AX and DX, AX में रखेंगे और DX में रखेंगे। मतलब 16 बिट से ज़्यादा रिजल्ट है अगर तो DX register इसकी हेल्प करता है। लेकिन यह अधिकतर कब आता है, मल्टीप्लाई और डिवाइड इंस्ट्रक्शन में आता है, इंस्ट्रक्शन में आता है जब इनका एग्जीक्यूशन, मल्टीप्लाई और डिवाइड इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन, तभी ये कंडीशन फंसती है मोस्टली। क्लियर है। It is also used to hold the IO, IO means input output port. Input output port के एड्रेस को भी होल्ड करने के काम में DX होता है। इनपुट पोर्ट का एड्रेस देना तो कहाँ कहाँ रखा होगा, इनपुट पोर्ट का एड्रेस देना है तो हमें जो है उसका जो है उस पोर्ट का एड्रेस किसके पास होगा, उस पोर्ट का एड्रेस, इनपुट पोर्ट का एड्रेस और आउटपुट पोर्ट का एड्रेस इसी रजिस्टर के पास होगा। किसके पास, DX register के पास पोर्ट का एड्रेस। कौन सी इंस्ट्रक्शन में लगता है input output port, in instruction होती है एक इन इंस्ट्रक्शन, तो यहाँ पर लिखिए एक इन इंस्ट्रक्शन। इनपुट पोर्ट से डेटा आना है तो इन इंस्ट्रक्शन लगानी पड़ेगी, पोर्ट का एड्रेस लिखना पड़ेगा। आउट इंस्ट्रक्शन लगा दी तो आउटपुट पोर्ट पर माइक्रोप्रोसेसर के अक्यूमुलेटर से डेटा आउटपुट पोर्ट पर चला जाएगा। उस पोर्ट का एड्रेस किसके पास होगा, यही रजिस्टर DX रखेगा, DX out instructions. Clear है। तो ये थे आपके AX, BX, CX, DX। ये जो है जनरल पर्पज डेटा में चार रजिस्टर्स थे, 16 16 बिट के थे चारों। क्लियर है। तो चारों आपके यहाँ खत्म हो गए हैं। दूसरा आता है पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर्स। तो यहाँ पर हेडिंग पड़ी होगी pointer index register.
And index registers in 8086। 8086 ये अच्छा, ये दोनों एक साथ हेडिंग डाली, हम पॉइंटर की अलग डाल सकते थे और जो है इंडेक्स की अलग डाल सकते। ये मोस्टली एप्लीकेशन में भी एक साथ यूज होती हैं। और जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो जो पॉइंटर का पूछा जाएगा, पॉइंटर रजिस्टर को निश्चित तौर पर इंडेक्स का भी पूछा जाएगा, कुछ कॉम्बिनेशन है इनका, है ना। अगर पॉइंटर रजिस्टर लगा तो इंडेक्स का यूज होगा। जैसे कॉल इंस्ट्रक्शन लगी थी, अगर कॉल इंस्ट्रक्शन लगाई गई तो रिटर्न पक्का होगी, बगैर कॉल इंस्ट्रक्शन के रिटर्न नहीं लगती। ऐसे यहाँ पर है, पॉइंटर की बात आएगी तो इंडेक्स की भी बात आएगी, इंडेक्स, ठीक है ना। इसलिए और ये अधिकतर जो है पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर एक साथ पूछता है या बात होती है, इसलिए यहाँ पर हेडिंग बढ़ी है pointer and index register in 8086। वहाँ पर ए वाली heading pointer and index register in 8086। यहाँ बताए थे कि पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर दोनों के मिला के 5 होते हैं, 5 होते हैं। तो 5 में कौन कौन से होते हैं? पॉइंटर रजिस्टर्स 3 होते हैं। 8086 के ब्लॉक डायग्राम में देखेंगे तो वहीं एक्स्ट्रा सेगमेंट, ठीक है ना, code segment, stack segment, data segment के बाद आईपी लिखा हुआ था बीआईयू में, आईपी इंस्ट्रक्शन pointer रजिस्टर, वो भी पॉइंटर रजिस्टर था, इंस्ट्रक्शन को पॉइंट आउट करता था। और इसके बाद जो है दूसरा क्या आता है यहाँ पर, दूसरा आता है यहाँ पर इंडेक्स रजिस्टर, अच्छा पॉइंटर रजिस्टर। और पॉइंटर रजिस्टर दो और होते हैं, कौन कौन से होते हैं पॉइंटर रजिस्टर? एक होता है कौन सा एसपी, दूसरा होता है BP। Stack pointer, stack pointer, SP क्या है? Stack pointer, stack pointer. BP क्या है? Base pointer register. एक और होता है कौन सा? आईपी, आईपी होता है कौन सा होता है? इंस्ट्रक्शन पॉइंटर रजिस्टर होता है। तो ये तीनों कितने कितने बिट के? 16 16 बिट के हैं। क्लियर है? तो पॉइंटर और इंडेक्स रजिस्टर जो है तीन होते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा होगा pointer registers 8086 MUP have 3 pointer registers, each pointer register are of 16 bit registers. वही बताए थे अभी के पॉइंटर रजिस्टर्स होंगे और तीनों 16 16 बिट के रजिस्टर्स होते हैं। क्लियर है? Each pointer registers contains effective address. EA का मतलब है यहाँ पर इफेक्टिव एड्रेस, EA का मतलब है इफेक्टिव एड्रेस, और इसी को ऑफसेट एड्रेस भी बोलते हैं। Offset address of any data in a segment register. Segment register में कोई भी डेटा अगर रखना है तो जैसे हमने बताया था यहाँ पर इफेक्टिव एड्रेस किसे बोलते हैं, अगर इसको समझना है तो हमें क्या बात करनी होगी, इसको एक तो जगह नहीं यहाँ पर बची है, तो यहाँ पर हम बताएं अगर इसको अभी SP BP IP तीन आ गए हैं, तो स्टैक पॉइंटर की बात आ गई। यहाँ पर लिखे होंगे स्टैक पॉइंटर, यहाँ पर है BP pointer और यहाँ पर IP pointer. जो तीन की हेडिंग वहाँ पर नहीं डाली हमने, तीनों बताए थे तीन तरह के होते हैं, तो हमने तीनों की हेडिंग ना डाल के, क्योंकि बोर्ड में जगह नहीं बच रही थी, इसलिए हमने डायरेक्ट हमने तीनों के फर्स्ट पॉइंट में SP stack pointer, second में जो है बताया बेस पॉइंटर और थर्ड में बताया है इंस्ट्रक्शन पॉइंटर रजिस्टर। क्लियर है? तो यहाँ पर यहाँ पहले ही मैं बात आ गई है इफेक्टिव एड्रेस और ऑफसेट एड्रेस। किसे बोलते हैं इफेक्टिव एड्रेस और ऑफसेट एड्रेस? क्लियर है? यदि इसकी बात अगर हम करते हैं तो क्या करेंगे हम, इफेक्टिव एड्रेस किसे बोलते हैं, जैसे हमने यहाँ पर अभी लिखा था DS लिखा था और 10H हमने लिखा था यहाँ पर DS और 10H। तो DS तो हो गया डेटा सेगमेंट रजिस्टर। तो जो है आपका टोटल मेमोरी का एड्रेस जो आता है वो कैसे आता है, वो टोटल आता है निकल के कैसे। अगर इफेक्टिव एड्रेस होता है, जैसे हमने कहते हैं कि किसी मेमोरी का एड्रेस निकालना है तो मेमोरी का एड्रेस कैसे निकलेगा, MA equal to होता है BA plus EA। Question होता है BA क्या है, BA base address, EA क्या है, इफेक्टिव एड्रेस, जो यहाँ पर लिखा हुआ था अभी इफेक्टिव एड्रेस। इस इफेक्टिव एड्रेस को ऑफसेट एड्रेस भी बोलते हैं। क्लियर है? इसको इफेक्टिव एड्रेस को ऑफसेट एड्रेस भी बोलते हैं। जैसे यदि हम कह दें अभी आपसे कि जो है लिख दें move CX comma BX, move CX comma BX में ऐसे लिख दूं A BX, CX comma BX, इसका मतलब क्या होगा, BX, CX comma BX, इसका मतलब क्या है, EA कहाँ पर है, EA है आपका किसके पास है, ये बेस एड्रेस के पास। तो EA क्या है, जैसे अभी यहाँ पर मैं लिखूं, मैं निकालूं EA कितना है, EA का मतलब इफेक्टिव एड्रेस कितना है, EA equal to है BX small bracket में, स्मॉल ब्रैकेट में। यदि मैं कहूँ BA बताओ तो BA कितना निकलेगा, BA निकालेंगे DS, DS क्या था, data segment register. Segment register अभी बताया नहीं, चार होते हैं सेगमेंट रजिस्टर्स। कौन कौन से होते हैं सेगमेंट रजिस्टर्स, जगह नहीं है। सेगमेंट रजिस्टर चार होते हैं, नाम सुन लीजिए कौन कौन से। एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर होता है, कोड सेगमेंट, और इसके बाद होता है स्टैक सेगमेंट रजिस्टर और data segment register. Data segment register, extra segment register जो होता है इमरजेंसी में काम में आता है। इसके बाद कोड सेगमेंट जो होता है इंस्ट्रक्शन का कोड रखता है, CS code segment register. Stack segment register stack से रिलेटेड जो होता है उस सेगमेंटेशन के एड्रेस को रखता है। और DS होता है जनरल डेटा जो होता है उसके सेगमेंट को रजिस्टर, सेगमेंट रजिस्टर्स जो बाद में एस लिखे हैं ये सेगमेंट रजिस्टर्स हैं। तो 8 और चारों 16 16 बिट के रजिस्टर्स यहाँ लिखे थे ना 4 सेगमेंट रजिस्टर्स, तो वही है एक्स्ट्रा सेगमेंट कोड से। इसके नीचे ये कॉल लिखा रहता है IP instruction pointer, जो अभी हमने यहाँ पर ले लिया इंस्ट्रक्शन पॉइंटर। इसी के नीचे होता है ब्लॉक डायग्राम में अगर बात करेंगे तो आप क्लियर है। इसके बाद आती है हमारी बात क्या है, BA निकल गया है, EA निकल गया, इफेक्टिव BA equal to कितना होगा, DS into कितना 10H, DS into 10H plus कितना, प्लस EA, EA कितना, इफेक्टिव एड्रेस। अब इफेक्टिव एड्रेस इस इंस्ट्रक्शन में क्या है, जैसे DS into 10H plus EA बन गया है, इसका मतलब क्या हो, इफेक्टिव एड्रेस क्या है, इसका मतलब है जो इफेक्टिव एड्रेस BX में है, इसका मतलब कहाँ पर डेटा चला जाएगा, CX का डेटा BX में, इसका मतलब यहाँ पर डेटा चला जाएगा, CX में डेटा जाना है किसमें, यहाँ का डेटा यहाँ मूव करना है, तो CX में कितना डेटा चला जाएगा, CX में कहाँ का डेटा चला जाएगा, मेमोरी का, मेमोरी का BA, ये तो निकल आया कौन सा आपका, ये निकल आएगा MA, memory address. यदि EA कर दिया हमने तो मेमोरी एड्रेस निकल गया। तो इसके बाद क्या होगा यहाँ पर ये, इसका मतलब क्या हुआ, कहाँ चला गया, CX में डेटा चला गया भाई, कहाँ का, MA का, मेमोरी का जो एड्रेस जनरेट हुआ था उसका डेटा CX में चला गया। अब यहाँ पर बड़ी विचित्र बात है, यहाँ पर बहुत ही विचित्र बात है कि यहाँ पर जो है CX memory address, memory address का डेटा जो जनरेट हुआ है MA यहाँ पर DS into 10H CX में चला गया, CX। अब मेमोरी में ध्यान रखिए, मेमोरी में जो डेटा रखा होता है एक लोकेशन पर, एड्रेस तो 20 बिट का होता है मेमोरी, लेकिन डेटा 8 ही बिट का रखा होता है। और यहाँ पर CX 16 bit का रजिस्टर, मतलब 16 बिट का रजिस्टर डेटा उठ के आना है मेमोरी से। तो यहाँ पर लिखा है मेमोरी एड्रेस, तो ये दो बार में उठेगा, एक बार में नहीं उठेगा। अगर इसको मैं खोल दूं तो ये कैसे लिखेंगे, CL में डेटा जाएगा कहाँ से, मेमोरी एड्रेस जो यहाँ पर अभी जनरेट हुआ था, जो EA generate हुआ था। और अगर CH में जाएगा डेटा, दूसरी बार में उठेगा CH में, कहाँ से उठेगा डेटा, MA plus 1। Memory का जो एड्रेस जनरेट हुआ तो उसमें एक बढ़ जाएगा और वहां पर 8 बिट का नंबर रखा है, वो जाएगा DH में, DH में, CH में, CH में, CH और CL दो थे ना, पहले उठ के आएगा जो लोअर बाइट में जाएगा CL में, तो CL में चला गया जो एड्रेस जनरेट हुआ था मेमोरी का। तो ये जो है आपका, जो यहाँ पर हमें एक इतना डिटेल बताना नहीं चाहिए था, लेकिन बता दिए स्टैक pointer रजिस्टर। तो आप यहाँ पर बता रहे थे SP की बात कर रहे थे या BP की बात कर रहे थे, हमने यहाँ पर अभी स्टैक पॉइंटर जो इफेक्टिव एड्रेस या ऑफसेट एड्रेस, यहाँ जहाँ ये लिखा है हमने, यहाँ पर इसको ऑफसेट एड्रेस ही लिख सकता था मैं, इसलिए और करके यहाँ लिखा है, ठीक है ना। और सेगमेंटेशन के काम में आते हैं सभी। अब इसके बाद आता है SP। SP क्या है, SP क्या है, pointer register, stack pointer. Stack क्या होता है, स्टैक मेमोरी का ही कुछ पोर्शन होता है, लगभग अबाउट 20 मेमोरी लोकेशन के एड्रेस को ही हम स्टैक, और स्टैक मेमोरी, स्टैक उसी मेमोरी में ही स्टैक का पोर्शन हम इनिशियलाइज करते हैं, प्रोग्रामर इनिशियलाइज करता है स्टैक का एड्रेस, ठीक है। स्टैक को हम जहां बनाना चाहें, जैसे हम 8085 के रिस्पेक्ट में कहें LXI SP, 2050H कर दिया हमने, LXI SP, 2050H, तो 2050H SP में चला गया। मतलब SP में स्टैक पॉइंट में स्टैक टॉप का ही एड्रेस रहता है, स्टैक टॉप का एड्रेस रहता है SP में। और SP में अगर अब स्टैक रिलेटेड मेमोरी का एड्रेस है SP के पास, और स्टैक रिलेटेड मेमोरी में कोई डेटा रखना है तो SP -1 SP -1 होता है और उसमें डेटा स्टोर होता है। जब मेमोरी में जाता है डेटा स्टोर होने के लिए तो पहले हायर बाइट डेटा जाता है, फिर SP -1 again होता है, फिर लोअर बाइट जाता है। और अगर मेमोरी से उठाना है डेटा को, स्टैक रिलेटेड मेमोरी से उठाना है तो स्टैक के टॉप के एड्रेस को, स्टैक के टॉप के एड्रेस को उठाता है वो, क्लियर है। और फिर SP +1 करता है, फिर स्टैक के लोअर बाइट उठेगा। Last in first out principle पर काम करता है stack pointer, last in first out principle. दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्या स्टैक टॉप का एड्रेस स्टोर करता है SP stack pointer, और दूसरा क्या है, last in first out principle पर स्टैक ऑपरेट होता है, जो लास्ट में आएगा उसमें वही पहले निकलेगा। क्लियर है, दो पॉइंट। तो यहाँ पर SP के बारे में हो सकता है यही लिखा हो, SP hold stack top address लिखा तो है पहला sentence. Stack is operated in last in first out principle, last in first out principle पर काम करता है स्टैक टॉप के एड्रेस पर। शॉर्ट में लिखा है यहाँ पर, जितना यहाँ पर थ्योरी थी किसी को हम जो ये चीज़ आपको बता दे रहे हैं, ये जो टॉपिक जो है इस टाइम ये अलाउ नहीं करता है कि ये बताना चाहिए हमें, लेकिन हम बता रहे हैं इसलिए ताकि थोड़ी सा इंटरेस्टिंग बना रहे, क्योंकि ये तो बहुत आगे की बात है। जब आज ये पढ़ रहे हैं आप register Organization, तो इसकी बात तो होनी नहीं चाहिए थी, लेकिन हम बता रहे हैं ताकि थोड़ी सा जनरल आइडिया लगे, थोड़ी सा लगे जो थ्योरी लिखी, नहीं तो बात पकड़ में नहीं आएगी, इसलिए इंटरेस्टिंग बना रहे हैं हम थोड़ी सा। इसके बाद आता है BP, base pointer register. Base pointer register, अब बेस pointer रजिस्टर क्या होता है? ये जो सेगमेंट रजिस्टर्स थे माइक्रो प्रोसेसर में, जो है दो चार रजिस्टर्स लगे हुए थे माइक्रो प्रोसेसर में, कौन कौन से यहाँ पर बना लेते हैं हम। चार रजिस्टर लगे हुए थे माइक्रो प्रोसेसर में, कौन कौन से इसके चार टुकड़े हम करेंगे। तो यहाँ कौन कौन से लगे थे, यहाँ पर दो में लिखा था, देखिए SP लिखा था, SP, फिर BP लिखा था, ब्लॉक डायग्राम में था ये सब, SP BP, और लगा था SI and DI। तो SP BP कौन से रजिस्टर हैं, pointer रजिस्टर हैं। और SI और BI, SI और DI के यहाँ से इंडेक्स रजिस्टर है। आई लिखा ना, सोर्स इंडेक्स रजिस्टर और डेस्टिनेशन इंडेक्स है। इसकी बात थोड़ी देर में होगी। पहले तो हम स्टैक पॉइंटर की बात करें, जो बेस पॉइंटर की बात चल रही है, बेस pointer रजिस्टर, ये कितने बिट के रजिस्टर्स हैं? सभी 16 16 बिट के रजिस्टर्स होते हैं। 8086 के ब्लॉक डायग्राम में ये सब बातें थी, और हमारा 8086 के ब्लॉक डायग्राम का इंट्रोडक्शन, 8086 का इंटरनल आर्किटेक्चर का आप वीडियो देख लीजिए, बहुत सब फंडा क्लियर कर देंगे। तो उसके बाद एक वीडियो होगा BIU and EU, bus interface unit execution unit का, उस वीडियो को देखिए मजा आ जाएगा।
उसको देख, उन दोनों वीडियो को देखने के बाद यहाँ पर आना चाहिए। इसका सबसे पहला वीडियो तो 8086 है, कंपैरिजन बिटवीन 8085 एंड 8086। यदि 8086 पढ़ना है, स्टार्ट करना है, तो सबसे पहले 8085 8086 में कंपैरिजन पढ़ना चाहिए। फिर पढ़ना चाहिए इंटरनल आर्किटेक्चर ऑफ 8086। फिर आती है बात कि BIU क्या होता है 8086 के ब्लॉक डायग्राम में, और EU execution unit का क्या रोल होता है, क्या फंक्शन होते हैं इन दोनों के। फिर आती है register Organization की बात, ठीक है ना। तो वो दो वीडियो तीन वीडियो आपके देखे होने चाहिए, तब यहाँ पर आएंगे तो कॉन्सेप्चुअल होगा। और माइक्रो प्रोसेसर में प्लीज़ एकदम भागे ना, ऐसा नहीं कि चाहे जो हेडिंग उठाई वो पढ़ने बैठ कर, नहीं, नो पॉसिबल नहीं, इम्पॉसिबल है, क्योंकि बहुत टफ सब्जेक्ट है माइक्रो प्रोसेसर। ये बीटेक का सबसे इससे टफ सब्जेक्ट कोई नहीं है, बहुत कॉन्सेप्चुअल, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। यदि फंडा क्लियर करके चलेंगे तो सबसे आसान सब्जेक्ट यही है। क्लियर है। तो अब आते हैं हम क्या, बेस pointer रजिस्टर। तो BP is use to sub routine, बहुत पॉइंट की बात है यहाँ पर। BP base pointer register used in sub routine. Sub routine क्या होता है, अभी 8085 पढ़ के आए होंगे तभी तो 8086 पढ़ रहे हैं। सब रूटीन होते हैं, एक होता है मेन रूटीन होता है, एक होता है सब रूटीन। मेन रूटीन होता है बड़ा प्रोग्राम मतलब मेन प्रोग्राम, और सब रूटीन होता है एक मिनी प्रोग्राम। मैं जब मेन प्रोग्राम में <coughs> कुछ इंस्ट्रक्शन ग्रुप की रिपीटेशन में जरूरत होती है, रिपीटिशन में बार बार 10 इंस्ट्रक्शन के ग्रुप की अभी इंस्ट्रक्शन लगी, एक इंस्ट्रक्शन चली, फिर 10 इंस्ट्रक्शन ग्रुप की जरूरत पड़ी, तो हम उसको हजारों बार सैकड़ों बार थोड़ी लिखते रहेंगे 10 इंस्ट्रक्शन ग्रुप को। यदि हमें 20 बार भी लिखना पड़ गया है तो 20 धाम 200 इंस्ट्रक्शन लिखनी पड़ेंगी। तो हम उसको बार बार ना लिख के हम साइड में एक मिनी प्रोग्राम लिख लेते हैं। जो मिनी प्रोग्राम होता है, जो मेन प्रोग्राम का ही हिस्सा होता है, जो मिनी प्रोग्राम होता है उसी को बोलते हैं सब रूटीन प्रोग्राम। सब रूटीन प्रोग्राम। तो जो रिपीटिशन जितना पोर्शन होना था उसको बार बार रिपीटिशन सब रूटीन में ले जाते हैं, वहाँ पर प्रोग्राम एग्जीक्यूट करते हैं। तो जब प्रोग्राम मेन प्रोग्राम से सब रूटीन में जाते हैं तो वहाँ पर एक कॉल इंस्ट्रक्शन होती है। कॉल इंस्ट्रक्शन दो तरह की होती है, कंडीशनली कॉल और अनकंडीशनली कॉल। तो कॉल कर दिया, कॉल 2070 मान लो हमने लिख दिया, तो 20 मेन प्रोग्राम छोड़ के सब रूटीन प्रोग्राम में चला गया और वहां पर लिखा होगा मिनी प्रोग्राम। 10-15 इंस्ट्रक्शन का ग्रुप होगा, वहाँ प्रोग्राम एग्जीक्यूट करके आएगा नीचे। और सब रूटीन प्रोग्राम की लास्ट इंस्ट्रक्शन, जब सब रूटीन का काम कंप्लीट होगा उसकी लास्ट इंस्ट्रक्शन होती है रिटर्न इंस्ट्रक्शन RET। Return instruction से वापस लौट के आएगा कहाँ, मेन प्रोग्राम में। और जब मेन प्रोग्राम में आएगा तो कॉल इंस्ट्रक्शन जब लगाई थी तो मेन प्रोग्राम में जो कॉल इंस्ट्रक्शन था, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कहाँ से एग्जीक्यूट की जाना, उसका एड्रेस जो है पीसी के पास था, तो उसको स्टैक रिलेटेड मेमोरी में स्टोर करके गया था कॉल इंस्ट्रक्शन। अब वहां से रिटर्न होके आना है तो उस जो स्टैक रिलेटेड मेमोरी से उठाएगा उस इंस्ट्रक्शन को, वहीं की बात है। तो ये बात जो यहाँ जो लिखा है, दो सेंटेंस लिखे हैं, वो आसान नहीं है पकड़ में आना।
ठीक है ना। तो BP use sub routine to store returning address on stack और बाय कॉलिंग इंस्ट्रक्शन। जो कॉल इंस्ट्रक्शन लगाई थी आपने, वो जो है स्टैक रिलेटेड मेमोरी में एड्रेस स्टोर करके गया था, उसी के एड्रेस को स्टोर करने के लिए जो सब रूटीन ने लगाया था, सब रूटीन में जो कॉल इंस्ट्रक्शन लगाई थी वही बेस पॉइंटर में वो स्टोर करके गया था। इसलिए बेस पॉइंटर उस एड्रेस को स्टोर करता है जहां पर उसको लौट के आना है। क्लियर है, उसके एड्रेस को प्रोवाइड कराता है कौन सा, बेस पॉइंटर रजिस्टर। क्लियर है। इसके बाद आती है आईपी। अभी हमने बताया था pointer रजिस्टर 3 होते हैं, 3 + 2 3 3 होते हैं। एक तो आपने पढ़ लिया था कौन सा, एसपी और बीपी, स्टैक पॉइंटर तो आ गए समझ में, बेस पॉइंटर भी आ गए समझ में। अब आती है instruction pointer register. Instruction pointer के नाम से ही पता लगता है इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड होगा, आईपी के नाम ही पता है इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड होगा। तो इंस्ट्रक्शन पॉइंटर क्या रजिस्टर होता है, 16 बिट का रजिस्टर होता है। तो ये किस काम में आता है, IP is use to store the memory location, to store the memory location from where the next instruction will be execute. Instruction में कहाँ से प्रोग्राम एग्जीक्यूशन किया जाना है, उसके मेमोरी लोकेशन के एड्रेस को स्टोर कराने के काम में आता है। जैसे प्रोग्राम काउंटर में कौन सा एड्रेस होता है, प्रोग्राम काउंटर में वही एड्रेस होता है जहां पर नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट की जाएगी। जो करंट में चल रही है वो नहीं होता। करंट में जैसे जब कोई नहीं चल रहा काम, करंट में लिखा है, मान लीजिए 2000 पर लिखा है, और जैसे ही 2000 पर काम करना स्टार्ट करते हैं, टाइमिंग डायग्राम पढ़ोगे तो T1 time के बाद 22 में PC equal to PC plus 1 हो जाता था, PC equal to PC plus 1 हो जाता था। इसलिए यहाँ पर क्या है, ये इंस्ट्रक्शन pointer रजिस्टर में वही नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जहां पर एग्जीक्यूट की जानी उसके एड्रेस को होल्ड करने के काम में आता है इंस्ट्रक्शन pointer रजिस्टर IP। ये 16 बिट का रजिस्टर होता है। क्लियर है। इसलिए आईपी इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है। इंस्ट्रक्शन को पॉइंट आउट करने को, इंस्ट्रक्शन के कोड के पॉइंट आउट करने के लिए जहां से उठाना उसको प्रोवाइड कराने के काम में आता है। तो ये हो गया एसपी बीपी और आईपी। एसपी बीपी हो गया और आईपी आया था instruction pointer register, AX BX CX और सॉरी एक्स्ट्रा सेगमेंट। अच्छा, एक्स्ट्रा सेगमेंट क्या होता है, जब सब सेगमेंट रजिस्टर बिजी होंगे तभी एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर यूज किया जाएगा। 4 सेगमेंट रजिस्टर होते हैं ना, यहाँ है ना 4 सेगमेंट रजिस्टर, इन 4 में से जब चारों बिजी होंगे, जब सभी बिजी होंगे, तीनों बिजी होंगे, तो चौथे पे एक्स्ट्रा सेगमेंट, उसका नाम ही रखा गया एक्स्ट्रा सेगमेंट। इसके बाद आते हैं कौन से रजिस्टर, इंडेक्स रजिस्टर्स। मैंने हेडिंग थी अपनी पॉइंटर एंड इंडेक्स रजिस्टर, तो पॉइंटर रजिस्टर्स तो 3 हो गए हैं, इंडेक्स रजिस्टर अभी बचो, इंडेक्स रजिस्टर सिर्फ 2 ही है, एसआई और डीआई। अभी हमने बताया था एसआई और DI, source index register, source के नाम से ही पता लग रहा है, जहां से डेटा आना होगा वो सोर्स, जहां से डेटा आना होगा वो सोर्स कहलाएगा, जहां डेटा जाना है वो डेस्टिनेशन हो गया। तो एसआई और डीआई, सोर्स इंडेक्स रजिस्टर और डेस्टिनेशन इंडेक्स रजिस्टर, उसी के बारे में थोड़ी सा लिखा हुआ है यहाँ पर कि सोर्स एसआई क्या है, source index register, source index register.
सोर्स इंडेक्स रजिस्टर क्या करता है भाई? SI used for index, ध्यान समझिएगा, index based indexed and register indirect addressing, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ लिखा हुआ है कौन सा, पहला लिखा इंडेक्स्ड। इंडेक्स क्या होता है भाई? इंडेक्स होता है जब मेमोरी का एड्रेस ऐसा जनरेट हो कि एक नंबर के साथ, एक किसी के साथ, मान लीजिए हमने इंडेक्स जनरेट करना है आपको, मान लो जो है आपका SI किसी नंबर के साथ जोड़ा जाए तो इंडेक्स हो गया। मान लो सोर्स इंडेक्स रजिस्टर में कुछ रखा है, सोर्स इंडेक्स रजिस्टर में उसमें कोई 8 बिट का नंबर या 16 बिट का नंबर और जोड़ दिया जाए तो क्या सा कहलाएगा, इंडेक्स्ड हो जाएगा वो इंडेक्स रजिस्टर। और उसको क्या करेंगे हम, उससे जोड़ेंगे। अब इसको तीन तरह से जोड़ा जा सकता है, या तो इंडेक्स किया जा सकता है, मान लीजिए SI के साथ है 08 जोड़ दिया तो क्या हो गया है, इंडेक्स्ड हो गया है। बेस्ड इंडेक्स क्या है, अगर SI को BX के साथ, जैसे BX के साथ इंस्ट्रक्शन लिखना उचित नहीं है अभी, BX के साथ अगर जोड़ दिया जाए और SI BX और SI और 8 बिट का नंबर जोड़ दिया जाए तो उसको क्या बोलेंगे हम, तब उसको बोलेंगे हम बेस्ड इंडेक्स्ड। BX का मतलब बेस रजिस्टर है, तो बेस और इंडेक्स रजिस्टर में SI, BX और SI source index register, तो उसको बोलेंगे हम बेस्ड इंडेक्स। और तीसरा क्या कहला, तीसरा लिखा है हमने रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग, मतलब जिस रजिस्टर में डेटा रखा है उस रजिस्टर का डेटा डायरेक्ट नहीं प्रोवाइड कराया गया, इनडायरेक्ट में आप जनरेट करा रहे हैं। पता नहीं BX में क्या है, पता नहीं SI में क्या है, और उसमें 08 या कोई नंबर या 0A कोई नंबर जोड़ रहे हैं आप, तो इनडायरेक्ट में ही एड्रेस जनरेट कर रहे हैं, इंस्ट्रक्शन के साथ डायरेक्ट नहीं लिखा गया था, तो उसको बोलेंगे रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग का कहाँ, for source data, for source data address, for source data address. जहां सोर्स एड्रेस डेटा का मतलब है जहां से डेटा उठ के आना है, जहां से डेटा उठ के आना वो जगह सोर्स कहलाएगी। जिस रजिस्टर को डेटा देना है वो सोर्स रजिस्टर कहलाएगा, और जिस रजिस्टर में डेटा जाना है, जिस जगह पर डेटा जाना है, रजिस्टर या मेमोरी, जिस जहां पर रजिस्टर डेटा को जाना है उसको बोलेंगे डेस्टिनेशन। क्लियर है? तो SI जहां से डेटा आना है SI वहां पर यूज होगा। क्लियर है? वही बात लिखी यहाँ पर सिंपल सी, अब सिंपल सी लग सकती है ये बात। SI is use for indexed, मतलब SI के साथ 08 जोड़ दिया जाए या 01 जोड़ दिया जाए, जी कोई भी नंबर दो दिया तो वो इंडेक्स हो गया। अगर बेस्ड इंडेक्स किसे बोलेंगे, अगर SI के साथ 08 जोड़ा था और तीसरी चीज BX और BX और जोड़ दे, BX मतलब base register, index register, SI और कोई नंबर जोड़ दिया जाए तो बेस्ड इंडेक्स हो गया। अब ये सब मिला के जो है, अब रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग, किसी रजिस्टर में डेटा उठाना है, उस रजिस्टर का एड्रेस हम इनडायरेक्ट में प्रोवाइड करा रहे हैं, या मेमोरी का में भी तो रजिस्टर लगे होते हैं, उसका इनडायरेक्ट में एड्रेस प्रोवाइड करा रहे हैं, वहां पर कौन कौन सा रजिस्टर इंडेक्स रजिस्टर यूज किया जाएगा, सोर्स इंडेक्स रजिस्टर। क्लियर है। इसके बाद आता है DI destination index register. यहाँ पर डेस्टिनेशन इंडेक्स रजिस्टर क्या है भाई, डेस्टिनेशन इंडेक्स रजिस्टर। अब ये सोर्स आ गया समझ, तो डेस्टिनेशन बिल्कुल बहुत ही आसान हो गया, क्योंकि सोर्स में ही सब चीज़ें थी, वही डेस्टिनेशन में भी सब चीज़ें, जैसी थ्योरी इसकी है बिल्कुल वैसी ही इसकी भी होगी। देखिए DI use for indexed, indexed इसमें भी इंडेक्स्ड था, बेस्ड इंडेक्स इसमें भी बेस्ड इंडेक्स है, इसमें भी क्या था रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेस है, इसमें भी रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग है। क्लियर है। इसमें लिखा था कौन से काहे के लिए, फॉर सोर्स डेटा एड्रेस, और इसमें क्या लिखा है फॉर डेस्टिनेशन डेटा एड्रेस। तो सब कुछ वही तो <laughs> सोर्स हो गया, इसमें डेस्टिनेशन हो गया। यहाँ पर लिखा है address in string manipulation operation, इसमें भी लिखा है स्ट्रिंग मैनिपुलेशन ऑपरेशंस। क्लियर है। मतलब सोर्स इंडेक्स जो डेस्टिनेशन इंडेक्स रजिस्टर हमें 20 बिट का फिजिकल एड्रेस जो मेमोरी का हकीकत में एड्रेस है उसको जनरेट कराने के में सोर्स इंडेक्स रजिस्टर और जो है और डेस्टिनेशन इंडेक्स रजिस्टर का बहुत बड़ा रोल होता है। क्लियर है। हमें सोर्स का भी एड्रेस चाहिए और जहां पर भेजना हो उसका भी एड्रेस चाहिए, दोनों का एड्रेस चाहिए। सोर्स का निकालना तो SI का यूज करेंगे, डेस्टिनेशन का निकालना है तो DI use करेंगे। वहीं पर लास्ट में ये पॉइंट लिखा है 20 bit PA, 20 bit PA, PA का मतलब 20 बिट PA का मतलब फिजिकल एड्रेस। अभी यहाँ पर कहीं पर हम जनरेट कराए थे 20 बिट PA, देखिए यहाँ पर हम जनरेट किए थे तो 20 बिट PA, ये वाला जो एड्रेस किया था 20 बिट PA है, तो अभी यहाँ पर 20 बिट PA, जो ये 20 बिट PA है यही तो हमने यहाँ पर समझाए थे आपको। तो 20 बिट PA है आपका जो वही लिखा है 20 bit physical address of any data, किसी भी डेटा के लिए, of any data is calculated by the addition of the base address in segment into 10H। यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखी है, base address segment register into 10H लिखा है यहाँ पर 10H, जो हमने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया था कहाँ पर 0H और 10H यहाँ लिखा था, साफ नहीं दिख रहा होगा, थोड़ी साफ करते हैं इसको, DX into 10H। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखी है, बहुत सारे फंडा क्लियर कराता है ये पॉइंट यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर वही बात लिखी है कि कितनी सोर्स इंडेक्स रजिस्टर में 10H का गुणा कर दिया, प्लस EA यहाँ पर भी लिखा था। बेस एड्रेस को हमने कहीं पर बेस एड्रेस को बताया था इफेक्टिव एड्रेस, देखो ये लिखा है, इसी को मैं बेस एड्रेस ना लिख के इसी को EA लिख सकता था यहाँ पर, इफेक्टिव एड्रेस। इफेक्टिव एड्रेस को ऑफसेट एड्रेस भी बोलते हैं, इफेक्टिव एड्रेस, उसी यहाँ पर बेस एड्रेस भी लिखा जा सकता था इस टाइम।
क्लियर है। तो into effective address in pointer register, index register, clear है। इन पॉइंटर और index, in index register, pointer register और इंडेक्स रजिस्टर का 20 बिट फिजिकल एड्रेस जनरेट करने में बहुत सॉलिड तरीके से यूज किया जाता है। किसका, SI और DI का इंडेक्स रजिस्टर। अब आती है बात यहाँ पर कि हमने दो चीज़ों को समझा पाए हैं यहाँ पर, कौन कौन सा register Organization था आपका। Register Organization का मतलब क्या होता है? Register Organization का मतलब होता है 8086 माइक्रो जितने भी रजिस्टर्स लगे हैं जो यूज होते हैं इंसान के यूज के, जो प्रोग्रामर के यूज में आते हैं, वो सभी रजिस्टर का एक्सप्लेनेशन को ही हम register Organization बोलते हैं। अब 8086 माइक्रो हमने बताया था 14 रजिस्टर्स लगे हैं, कितने कितने बिट के, 16 16 बिट के रजिस्टर, 14 रजिस्टर लगे, तो उसका क्लासिफिकेशन हमने यहाँ किया था। अब हमने समझाया तो GPRs हो गया आपका, एक तो GPRs हो गया आपका और दूसरा हो गया pointer and index register. Clear है। इतने में बोर्ड भर गया, टाइम बड़ा हो गया, वीडियो बड़ा हो रहा है, इसलिए अब बोर्ड में जगह भी नहीं, क्योंकि हम नोट्स बना के ही आपको दे रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं देने की, और साथ में हम समझा रहे हैं, इसलिए ये बोर्ड हो गया, टाइम ओवर हो जाएगा। इसलिए हम यहाँ पर देखिए अब दो इस सेगमेंट रजिस्टर एक इम्पोर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक होता है सेगमेंट रजिस्टर का। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सेगमेंट रजिस्टर का आता हो, फ्लैग रजिस्टर का, और कॉन्सेप्चुअल सबसे ज़्यादा टफ है सेगमेंट रजिस्टर का। सेगमेंट रजिस्टर को जब हम समझाएंगे तो ये वाली चीज़ फिर से आएगी सेगमेंट रजिस्टर में, इसका डिटेल बताना पड़ेगा हमें। तो सेगमेंट रजिस्टर को बहुत अच्छे से समझना होगा। और इसके बाद आता है फ्लैग रजिस्टर, इसका हमारा एक वीडियो अलग है, segment registers of 8086 microprocessor. एक और है फ्लैग रजिस्टर्स या फ्लैग्स ऑफ 8086 माइक्रोप्रोसेसर, इसका वीडियो अलग हमारा होगा, इसका वीडियो अलग होगा। एक वीडियो में चारों को register Organization को ख़त्म करना उचित नहीं है, क्योंकि यहाँ रसमलाई नहीं करनी है, तो इसलिए अब अगला देखना है तो सेगमेंट रजिस्टर का वीडियो जाएंगे आप, मिलेगा हमारे चैनल पर, ठीक है ना। अगर हम और फ्लैग का देखेंगे तो उसका भी हमारे चैनल पर मिलेगा, प्ले लिस्ट में जाएंगे, 8086 की प्ले लिस्ट में जाएंगे तो ठीक है। तो हमारे पढ़ाने की स्टाइल अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Okay, thank you, thank you.